अब बात करेंगे भारत और रूस के जॉइन्ट वेंचर इंडो रूसी राइफल्स प्राइवेट लिम्टेड यानी I.R.R.P.L. ने भारती सेना को 3500 AK203 असॉल्ट राइफल डिलिवरी कर दी है इनका प्रोडक्शन 2021 में मेक इन इंडिया और आतनिर्भर भारत के तहर शुरू किया गया है इस राइफल की खासियत है कि ये एक मिनट में 700 राउंड फायर कर सकती है वजन में हलकी होती है और कभी जान नहीं होती IRRPL ने भारत में AK203 कॉल्शन कोफ असॉल्ट राइफल के प्रोडक्शन के लिए प्रोजेक्ट का पहला फेस पूरा कर लिया है इसके साथ ही भारत AK203 सीरीज की असॉल्ट राइफल का उत्पादन करने वाला पहला देश बन गया है कॉल्शन कोफ AK203 असॉल्ट राइफल भारती सेना में इस्तिमाल किये जाने वाले 7.62x39mm कार्टूस के लिए बनाई गई है AK203 राइफल का एक वर्जन है भारत में सेना के अलावा सुरक्ष अजंसियों को भी AK203 असॉल्ट राइफल से लेस किया जाएगा इसके अलावा RRPL इस राइफल को दूसरे देशों में भी एक्सपोर्ट कर सकेगा भारती सेना 1996 में इंसास राइफल इस्तिमाल कर रही है अभी तीनों सेनाओं के पास इंसास यानि इंडियन स्पॉल आर्म सिस्टम करीब सास से आठ लाग है इंसास की तुलना में ये राइफल छोटी, हलकी और जादा घातक है AK-203 का वजन 3.8 किलो है जबकि इंसास राइफल का वजन बिना मैगसीन और बेयोनिट के भी 4.15 किलोग्राम होता है इंसास की लंबाई 960 मिलीमीटर जबकि AK-203 705 मिलीमीटर लंबी है ये AK-47 सीरीज का एडवांस वर्जन है ये कभी जैम नहीं होती, भीशन सर्दी, गर्मी बारिश का भी असर नहीं होता इस पर वजन और लंबाई कम होने से AK-203 यूति के समय सैनिको के लिए सुभिधा जनक होगी भारतियों सैनिको को थकान कम लगेगी, लंबाई कम होने से इसकी हैंडलिंग काफी जादा आसान हो जाएगी भारतियों सैनिको के लिए तो एक मिनट में 700 राउंड फाइरिंग करती है, हल्की और हर मौसम में ये कारकर होगी अब बात करेंगे ब्रिटेन के आप